Hello friends, welcome to my YouTube channel Samrat Education. दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को bsc_agriculture_5th semester के एक विषय rainfed dryland agriculture AG 501 का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्विज क्वेश्चन कराने वाला हूं। और यह क्लास मैराथन होने वाला है, लगभग 40 से 45 मिनट का यह क्लास होगा मैं मिनिमम, ठीक है। तो आप लोग यदि इस पूरे वीडियो को देख लेंगे तो आप लोगों का 75% जो है इससे बाहर नहीं जा सकता, ठीक है। 75% आप लोगों को आ सकता है यदि मैं जितना क्वेश्चन इस वीडियो में बताऊंगा उतना आप लोग पढ़ लेंगे तो, ठीक है, क्योंकि जो बताऊंगा इसमें 75% क्वेश्चन आपकी एग्जाम में आने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखेंगे, बारानी खेती क्या है, भारत में बारानी खेती की आवश्यकता का वर्णन कीजिए, ठीक है। बारानी खेती क्या है, rainfed farming क्या है, भारत में rainfed farming की क्या आवश्यकता है उसका वर्णन कीजिए। तो चलिए देखते हैं बारानी खेती क्या होती है, rainfed farming क्या होती है, ठीक है। तो rainfed farming को वर्षाधाय वर्षाधीन खेती भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वर्षाधीन खेती। rainfed farming को वर्षाधीन खेती भी कहा जाता है। तो इससे क्या पता चलता है कि जो खेती वर्षा के अधीन होगी उसको वर्षाधीन खेती कहेंगे, उसी को बारानी खेती या उसी को rainfed farming कहेंगे। rainfed farming का मतलब क्या है? रेन के ऊपर क्या रहेगी, पूरी रूप से आश्रित रहेगी, तो उसको क्या कहेंगे, बारानी खेती कहेंगे या वर्षाधीन खेती कहेंगे, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं कि सिंचाई किए बिना ही कृषि करने की तकनीक को rainfed farming कहते हैं। सिंचाई किए बिना ही खेती करने की तकनीक को rainfed farming कहा जाता है। तो देखिए एक क्वेश्चन का मैं एक दो तीन ऐसा मतलब दो तीन उत्तर बताऊंगा, ठीक है। जो भी आप लोगों को अच्छा लगे उसको लिखिएगा और आप लोगों को समझ में आना चाहिए सभी क्वेश्चन। और यदि कल ही आप लोगों को एग्जाम में सुहेलदेव यूनिवर्सिटी का, यदि आप लोगों को नहीं समझ में आ रहा है कोई भी टॉपिक, तो आप लोग हमें व्हाट्सएप पर भेज सकते हैं, मैं आप लोगों को उसका उत्तर बता दूंगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। मैंने बताया कि सिंचाई किए बिना ही खेती करने की जो तकनीक होती है उसको rainfed farming कहते हैं। इसके बाद अगला देखिएगा, बारानी खेती या वर्षाधारित खेती एक प्रकार की कृषि प्रणाली है जिसमें पौधों को मुख्य रूप से वर्षा द्वारा पाला जाता है, ठीक है। बारानी खेती या वर्षाधारित खेती एक प्रकार की ऐसी कृषि प्रणाली है जिसमें पौधे को मुख्य रूप से वर्षा के द्वारा पोषित किया जाता है बिना सिंचाई के, ठीक है। बिना सिंचाई प्रणाली के उपयोग किए वर्षा के रूप में आधारित खेती को वर्षाधीन खेती कहते हैं। इस प्रकार की कृषि विशेष रूप से वहां प्रदेश में की जाती है जहां पर्याप्त मात्रा में वर्षा होती है और सिंचाई की सुविधा जो होती है बहुत कम होती है, ठीक है। बारानी खेती की एक और डेफिनेशन आप लोग कहते हैं, ऐसा क्षेत्र ऐसा क्षेत्र जहां पर वार्षिक वर्षा वार्षिक वर्षा कितना होना चाहिए, तो वार्षिक वर्षा 1150 mm से अधिक होना चाहिए। ऐसा क्षेत्र जहां पर वार्षिक वर्षा 1150 mm से अधिक होता है, ऐसे क्षेत्र को rainfed farming कहते हैं, ठीक है। ऐसे क्षेत्रों में खेती करना rainfed farming कहलाता है, ठीक है। वर्षाधीन खेती कहलाता है, बारानी कृषि कहा जाती है इसको।
तो इस प्रकार की जो कृषि होती है मुख्य रूप से वहां पर की जाती है जहां पर पर्याप्त मात्रा में वर्षा होता है और सिंचाई की सुविधा उपलब्ध नहीं होती है बहुत अधिक मात्रा में। इसमें किसान वर्षा के पानी का सहारा लेकर अपनी फसलों की खेती करता है। इसमें भूमि की स्वच्छता, जल संरचना और पोषक तत्वों से युक्त भूमि का चयन आवश्यक होता है। इस प्रकार की खेती करने के लिए जो हमारी भूमि है वह स्वच्छ होनी चाहिए, उसमें जल संरचना अच्छी होनी चाहिए और पोषक तत्वों से युक्त होनी चाहिए भूमि। इस प्रकार के भूमि, भूमि का चयन करना चाहिए। ऐसी भूमि जिसमें पोषक तत्व उपयुक्त मात्रा में हो, स्वच्छ हो, जल संरचना अच्छा हो, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी अच्छी हो, ऐसी भूमि का हमें सिलेक्शन करना चाहिए बारानी खेती के लिए, ठीक है। चलिए अब देखते हैं भारत में बारानी खेती की क्या आवश्यकता है, क्या आवश्यकता पड़ गई कि हम लोग वर्षाधीन खेती करते हैं भारत में, ठीक है। तो भारत में वर्षा आधारित खेती की आवश्यकता निम्न प्रकार है, जिसमें पहला है आर्थिक महत्व, पहला है आर्थिक महत्व, ठीक है। तो बारानी खेती भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि यह आर्थिक सुधार और आय का स्रोत प्रदान करता है, ठीक है। देखिए जो हमारा भारत देश है, यहाँ पर पूरा कृषि योग्य क्षेत्र कितना है आप लोग हमें कमेंट, कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ठीक है। मैं नहीं बताऊंगा कितना है, आप लोग हमें बताएंगे, मैंने सुबह ही बताया था आप लोगों को। तो भारतीय कृषि का जो भी क्षेत्र है उसमें से पैंसठ प्रतिशत पर भारतीय कृषि, देखिए जो बयालीस प्रतिशत है, ठीक है, हमारा जो भारत देश है, ठीक है, यहाँ पर जितना कृषि योग्य भूमि है वो हमें आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे कितना है। जितना कृषि योग्य भूमि है उसमें से पैंसठ प्रतिशत भूमि जो है वह वर्षाधारित के रूप में है, ठीक है। ऐसी पैंसठ प्रतिशत भूमि ऐसी है जो वर्षा के पानी से खेती की जाती है। पैंसठ प्रतिशत क्षेत्रों में वर्षा के पानी से खेती की जाती है और पैंतीस प्रतिशत ही ऐसा है जहाँ पर सिंचाई के उपयुक्त साधन उपलब्ध होते हैं। इसलिए इतनी अधिक मात्रा में क्या है, वर्षा आधारित खेती की जाती है, इसलिए हमें इसका बहुत ही अधिक महत्व है, इसीलिए इसकी आवश्यकता है इस प्रकार की खेती करने की, ठीक है। आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि भारत में कृषि योग्य कुल कितनी भूमि है, कितनी उसमें से बंजर भूमि है और कितनी उसमें से वर्षाधारित खेती के रूप में उपयोग किया जाता है। तो पहला इसका है भारत में बारानी खेती की आवश्यकता, जिसमें पहला में रहता है आर्थिक महत्व। आर्थिक महत्व मतलब बारानी खेती भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि यह आर्थिक सुधार और आय का स्रोत प्रदान करता है। भारतीय कृषि का बहुत बड़ा हिस्सा पैंसठ प्रतिशत वर्षा पर निर्भर होता है, इसलिए बारानी खेती अर्थव्यवस्था के मुख्य स्रोत में से एक है। दूसरा है जीवों के लिए अवसर, जीवों के लिए अवसर, ठीक है। देखिए जो भी मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ, ऐसा नहीं कि मैं कुछ बता रहा हूँ, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और आप लोग एग्जाम देकर जब आएंगे तो आप लोग बोलेंगे सर आपने जो बताया था वो सब आया था क्वेश्चन एग्जाम में, ठीक है। तो जीवों के लिए अवसर, तो बारानी खेती एक विविधता से भरपूर प्राकृतिक परिस्थिति को सा, साझा करती है, ठीक है। जो हमारी बारानी खेती है एक विविधता से भरपूर प्राकृतिक परिस्थिति को साझा करती है, जिसमें जीवों के लिए जीवन और आहार का स्रोत मिलता है, ठीक है। इससे क्या होता है, हमारी भारत की जनसंख्या जो है यह लगभग 140 करोड़ पार होने वाली है, ठीक है। 140 करोड़ पार भी हो गई होगी। तो हमारी भारत की जो जनसंख्या है 140 करोड़ के लगभग है और वर्षाधारित खेती।
पैंसठ प्रतिशत क्षेत्रों पर की जाती है। यदि ये पैंसठ प्रतिशत क्षेत्र पर नहीं की जाती तो सबके लिए खाने का जो साधन है, खाने के लिए भोजन वो नहीं मिल पाता। इसके लिए हमें आवश्यकता है जीवों के पोषण के लिए हमें Rainfed farming की आवश्यकता है। अगला पॉइंट देखते हैं। पहला पॉइंट में बताया आर्थिक महत्व, दूसरा जीवों के लिए अवसर, तीसरा देखते हैं तो अगला पॉइंट है पर्यावरण को सुरक्षित रखने के लिए, ठीक है। पर्यावरण को सुरक्षित रखने के लिए भी हम लोग बारानी कृषि करते हैं। कैसे आप समझिएगा, जब हम लोग क्या करते हैं कृषि करते हैं तो वहाँ पर क्या होती है, हरियाली एकदम रहती है, तो उससे क्या होता है, उससे हमारे पर्यावरण के ऊपर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है, ठीक है। वो सब क्या करते हैं, हमारे पर्यावरण के ऊपर लाभदायक प्रभाव डालते हैं। तो इस प्रकार हम लोग क्या करते हैं, पर्यावरण के बचने के लिए भी हम लोग क्या करते हैं, कृषि करते हैं, इसलिए इसकी आवश्यकता है। पूर्वानुमान की बात माने फोरकास्टिंग की, तो भारत की जनसंख्या दो हज़ार पचास तक दो हज़ार पचास तक कितनी होने वाली है, सत्रह दशमलव पाँच अरब होने वाली है, ठीक है। भारत की जनसंख्या जो है सन दो हज़ार पचास तक सत्रह दशमलव पाँच अरब तक बढ़ने की संभावना है और खाद्य सुरक्षा की चुनौती और भी बढ़ती जा रही है, ठीक है। जो खाद्य सुरक्षा की चुनौती या फूड सेफ्टी की जो चुनौतियां हैं वह और भी बढ़ती जा रही हैं। इसके साथ ही मौसम जो है उसमें भी अनियमितता बढ़ रही है, जिससे सिंचाई की आवश्यकता और भी महत्वपूर्ण हो गई है। इसलिए Rainfed farming की आवश्यकता हमारे भारत देश में है, ठीक है। इसलिए Rainfed farming की आवश्यकता हमारे भारत देश में है, ठीक है। क्या मैंने बताया कि पूर्वानुमान के मुताबिक भारत की जनसंख्या सन दो हज़ार पचास तक सत्रह दशमलव पाँच अरब तक बढ़ने की संभावना है। इससे क्या होगा, इससे हमारे भारत देश में जो खाद्य सुरक्षा की चुनौती है वह और भी बढ़ सकती है। इसके साथ ही मौसम की जो अनियमितता है वह भी बढ़ रही है, जिससे सिंचाई की आवश्यकता और भी महत्वपूर्ण हो गई है। इसलिए Rainfed farming की आवश्यकता हमारे भारत देश में है। भारत में साठ प्रतिशत कृषि भूमि बारिश पर आधारित है, इसलिए Rainfed farming का महत्व विशेष करके अधिक बढ़ जाता है, ठीक है। साठ से पैंसठ प्रतिशत होता है, मैंने वहां पर पैंसठ बताया था, यहाँ पर साठ बता रहा हूँ, तो इससे आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। तो भारत में बारिश के रूप वर्षा के ऊपर आधारित कितनी कृषि क्षेत्र है, तो साठ से पैंसठ प्रतिशत, कितनी है, साठ से पैंसठ प्रतिशत भूमि ऐसी है जो वर्षा के ऊपर आधारित है, ठीक है। तो यह था आप लोगों का पहला क्वेश्चन, जो कि क्वेश्चन पूरा था बारानी खेती की क्या आवश्यकता है, भारत में बारानी खेती की आवश्यकता का वर्णन कीजिए। इसमें अगला पॉइंट है सिंचाई सुविधाओं की कमी, ठीक है। तो भारत में सिंचाई सुविधाएं समानतः पर्याप्त होती हैं, विशेष करके ग्रामीण क्षेत्रों में, इसलिए जल संरक्षण की दिशा में Rainfed farming एक समाधान प्रदान कर सकता है, ठीक है। इसी क्वेश्चन में आया अभी आप लोगों का अगला क्वेश्चन है, सॉरी इसमें अगला पॉइंट है स्थानीय मौसम में बदलाव। अंग्रेजी और साक्षात्कारिता डेटा के अनुसार भारतीय मौसम में अनियमितता बढ़ रही है, जिससे बारिश में असुरक्षा बढ़ रही है। Rainfed farming इस खतरे को कम करने में मदद कर सकती है। अगला है घटता जल स्तर। तो भारत में जल संसाधनों की घटती स्तर भी एक चिंता का विषय है। इसे देखते हुए Rainfed farming किसानों को पानी की सही व्यवस्था के साथ साथ कृषि करने के सीख देता है। अगला है कम खर्च। तो Rainfed farming यदि हम लोग करेंगे तो उससे क्या होगा, हमारा खर्चा कम होगा, तो हमारी पानी कम लगेगी, तो उससे क्या होगा, हमारा खर्चा कम होगा, उसमें हमें कम उर्वरक भी देना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि Rainfed farming में ज़्यादा उर्वरक का प्रयोग नहीं किया जाता है। अगला क्वेश्चन है तो यह आप लोगों का एक क्वेश्चन हुआ सिर्फ अभी तक, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है भारत के शुष्क क्षेत्रीय कृषि क्षेत्रों का वर्गीकरण कीजिए, ठीक है। भारत के जो शुष्क क्षेत्रीय कृषि क्षेत्र हैं उनका वर्गीकरण करना है, classification of dry farming area of India. तो भारत के शुष्क क्षेत्रीय कृषि क्षेत्रों को तीन भागों में बांटा गया। कितने भागों में बांटा गया है? तीन भागों में बांटा गया है। जिसमें पहला है भारत के मैदानी शुष्क क्षेत्र। कौन सा है? भारत के मैदानी शुष्क क्षेत्र। तो हम लोग इसके बारे में देखते चले जा रहे हैं, ठीक है। मैदानी शुष्क क्षेत्र, देखिए ये सब जो भी मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ मैंने पीछे आपको सब कुछ पढ़ाया हुआ है, ठीक है। जो भी मैंने अभी तक पढ़ाया था वो सबको एक ही मैं वीडियो में बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए मैराथन Class हो जाएगा, लंबा क्लास हो जाएगा, ठीक है। तो भारत के मैदानी शुष्क क्षेत्र, पहला है भारत का मैदानी शुष्क क्षेत्र। इस क्षेत्रों में खेती वर्षा के ऊपर निर्भर होती है, जिसमें कौन कौन सा राज्य आता है? जिसमें आपका आता है राजस्थान, ठीक है, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश का कुछ भाग, ठीक है, और उत्तर पश्चिमी जिला, उत्तर प्रदेश का उत्तर पश्चिमी जिला भी आता है। उत्तर पश्चिमी जिला मतलब उत्तर प्रदेश का ये सब भाग है। तो ये सब भाग किसमें आते हैं? भारत के मैदानी शुष्क क्षेत्र में। तो मैंने क्या बताया कि भारत के जो विभिन्न शुष्क क्षेत्र हैं उनको निम्नलिखित भागों में बांटा गया, जिसमें पहला मैंने बताया आप लोगों को भारत के मैदानी शुष्क क्षेत्र, जिसमें कौन कौन से राज्य आते हैं? राजस्थान आता है, हरियाणा आता है, पंजाब आता है, उत्तर प्रदेश आता है, ठीक है। तो यह था भारत का मैदानी शुष्क क्षेत्र जो वर्षा के ऊपर आधारित खेती करता है। इसके बाद दूसरा है आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और कर्नाटक, ठीक है। आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु व कर्नाटक के कुछ क्षेत्र, व कर्नाटक में ग्रेनाइट पठार वाले क्षेत्र, ग्रेनाइट पठार वाले क्षेत्र। तो ये सब किसमें आते हैं? आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और कर्नाटक में ग्रेनाइट पठार वाले क्षेत्र। तो इसमें आंध्र प्रदेश आता है, तमिलनाडु आता है, कर्नाटक का ग्रेनाइट पठार वाला क्षेत्र आता है। हमारे देश में इन सभी क्षेत्रों के अंदर एक बट्टा पांच जिले शुष्क क्षेत्रों में गिने जाते हैं। कितने? एक बट्टा पांच जिले शुष्क क्षेत्रों में गिने जाते हैं। ये दूसरा था। तीसरा है दक्षिण भारत में ट्रेपियन पठार वाला क्षेत्र, दक्षिण भारत में ट्रेपियन पठार वाला क्षेत्र। तो यही तीन प्रकार के होता है, ठीक है। दक्षिण भारत में याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बार बार एग्जाम पूछता है और इस बार भी आपके क्वेश्चन एग्जाम में आएगा, ठीक है। दक्षिण भारत में ट्रेपियन पठार वाला क्षेत्र।
ट्रेपियन पठार वाला क्षेत्र, पठार वाला क्षेत्र, ठीक है। क्वेश्चन फिर से एक बार सुन लीजिएगा। क्वेश्चन था भारत के शुष्क क्षेत्रीय कृषि क्षेत्रों का वर्गीकरण कीजिए। भारत के जो शुष्क क्षेत्रीय कृषि क्षेत्र हैं उनका वर्णन करना है। मैंने आपको पहला बताया आप लोगों को भारत के मैदानी शुष्क क्षेत्र, जिसमें क्या कौन सा राज्य आता था, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश का पश्चिमी जिला व मध्य भारत का उत्तर पश्चिमी जिला आता था। फिर मैंने बताया आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और कर्नाटक में ग्रेना, ग्रेनाइट पठार वाले क्षेत्र, इसमें पूरे देश का एक बट्टा पांच जिला शुष्क क्षेत्र के अंतर्गत आता था। उसके बाद मैंने बताया दक्षिण भारत में ट्रेपियन पठार वाला क्षेत्र, इसमें कौन कौन सा राष्ट्र आएगा, इसमें कौन कौन सा राज्य आएगा, तो इसमें महाराष्ट्र, ठीक है, महाराष्ट्र आएगा और गुजरात, कर्नाटक, देखिए कर्नाटक इसमें भी आएगा, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश के शुष्क क्षेत्र शामिल होते हैं। किसमें, दक्षिण भारत में ट्रेपियन पठार वाले क्षेत्र में कौन कौन से, महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, ठीक। इन सभी क्षेत्रों में खेती वर्षा के रूप में आधारित होती है और नमी संरक्षण, जल संचयन आदि प्रक्रिया करके शुरू की जाती है या बुआई की जाती है, ठीक है। नमी संरक्षण के तरीकों को अपनाकर वहां पर बुआई की जाती है ऐसे क्षेत्रों में। तो उम्मीद करते हैं दो क्वेश्चन आपको अच्छे समझ में आया होगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि सेकंड, थर्ड और फोर्थ तीनों सेमेस्टर में पढ़े हैं, पांचवें में पढ़ेंगे। तो क्वेश्चन है जल संचयन। जल संचयन इसको आप लोग नहीं भूलना चाहिए क्योंकि मैंने इसको बहुत अच्छे से बताया था आप लोगों को। जल संचयन क्या होता है, तो इसको अंग्रेजी में बोलते हैं वाटर हार्वेस्टिंग। क्वेश्चन है जल संचयन से आप क्या समझते हैं, संक्षेप में वर्णन कीजिए। तो जल संचयन क्या होता है, देखिए जब वर्षा होती है तो वर्षा ऋतु में जब वर्षा अधिक होती है तो अतिरिक्त जल जो भूमि पर बहने लगता है उसे एकत्रित करना, उस एकत्रित जल को वाष्पीकरण एवं निस्पंदन की हानियों से बचाकर फसलों उत्पादन के उपयोग में लेना वाटर हार्वेस्टिंग कहलाता है। फिर से सुनिएगा, देखिए मैं आप लोगों को पहले समझा देता हूँ। देखिए जब वर्षा होती है, ठीक है, जब वर्षा होती है, वर्षा ऋतु में वर्षा होती है तो क्या होता है, भूमि में जो पानी आता है उसमें से क्या होता है, कुछ जल जो होता है वह भूमि पर बहने लगता है। क्या होता है, भूमि पर बहने लगता है। तो इस जल को क्या करना है, इस जल को किसी निचले स्थान पर कुएं, तालाब, नदी आदि में स्टोर करना, स्टोर करके निस्पंदन मतलब सूखने की और वाष्पोत्सर्जन की हानियों से बचाकर कृषि के रूप में प्रयोग लेने की प्रक्रिया जो होती है, फसल उत्पादन के रूप में प्रयोग करने की जो प्रक्रिया होती है उसी को वाटर हार्वेस्टिंग बोला जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से एकत्रित पानी का उपयोग शुष्क मौसम में तब किया जाता है जब फसलों को सिंचाई की आवश्यकता होती है तथा पानी की कमी होती है, ठीक है। इस प्रकार के फसलों को, इस प्रकार का जो एकत्रित जल होता है उसका यूज कब किया जाता है, जब फसलों को सिंचाई की आवश्यकता होती है और पानी की कमी होती है, ठीक है। इस विधि में प्राकृतिक जल निचले क्षेत्रों, तालाबों में एकत्रित किया जाता है। आवश्यकता के अनुसार ऐसे तालाबों का क्षेत्रफल एवं गहराई बढ़ाया जा सकता है, ठीक है।
तो यहाँ तक बात हुई, इसमें थोड़ा सा और आगे देखेंगे। तालाबों आदि में एकत्रित जल को वाष्पीकरण से होने वाली जल हानि वाले क्षेत्रों में उपलब्ध पानी पर तैरने वाले पदार्थों का उपयोग करके करना चाहिए, ठीक है। मतलब कहने का जो भी आप पानी स्टोर कर रहे हैं, ठीक है, उसको वाष्पोत्सर्जन से बचाने के लिए पानी के ऊपर तैरने वाले जो भी पदार्थ आते हैं, जो भी घास फूस आता है, केले का पौधा आता है, जैसे क्या करता है केले का पौधा पानी के ऊपर तैरता है, तो इस प्रकार के पौधों को फेंक देगी, इस तरह का कोई पदार्थों को फेंक दे जिससे क्या करे वो पानी को ढक ले, पानी को ढक लेगा तो वाष्पोत्सर्जन नहीं होगा। उसके बाद बोला है कि निस्पंदन की हानि से भी बचाना चाहिए, ठीक है। पहला बताया कि एकत्रित जल को वाष्पीकरण से होने वाली जल की हानि से बचाने के लिए पानी पर तैरने वाले पदार्थों को उपयोग करके बचाना चाहिए ताकि जल एवं वायुमंडल का संपर्क टूट जाए और वाष्पीकरण की क्रिया कम से कम हो पाए। फिर मैंने बताया तालाब की निचली सतह से रिसाव द्वारा जल की हानि को रोकने के लिए अगर संभव हो सके तो निचली सतह से जल की रिसाव की हानि को कम करने के लिए एक परत आठ से दस सेंटीमीटर, आठ से दस सेंटीमीटर एक परत मोटे भूसे की लगाकर ऊपर से आठ दस सेंटीमीटर मोटी परत चिकनी मिट्टी का लगा देना चाहिए, ठीक है। यह था आप लोगों का दूसरा। तीसरा क्वेश्चन वाटर हार्वेस्टिंग। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन और भी देखिए, जितना आगे बढ़ूंगा उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता शुरू हो जाएगा, ठीक है। अगला है सूखा सहनशीलता से आप क्या समझते हैं? ड्रॉट टॉलरेंस, ड्रॉट टॉलरेंस, सूखा सहनशीलता से आप क्या समझते हैं, संक्षेप में बताइए। और सूखा सहनशीलता धान की दो वैरायटी के बारे में बताइए, धान की दो वैरायटी के बारे में बताइए। जैसा कि मैंने देखिए सुबह आप लोग बताया था कि कहीं पर वैरायटी पूछ सकता है, तो क्वेश्चन पूरा क्या है, सूखा सहनशीलता से आप क्या समझते हैं, संक्षेप में बताइए। सूखा सहनशील दो वैरायटी धान की बताइए। तो चलिए देखते हैं। सूखा, इसको जल विभव भी बोला जाता है, ठीक है। सूखा या जल विभव वह आघात है जिस पर 50% ऊतक मर जाते हैं। क्या होता है, 50% ऊतक मर जाते हैं। जब सूखा पड़ता है तो 50% ऊतक मर जाते हैं, परंतु पौधे में अभी भी जीवित बने रहने की क्षमता होती है। पौधे जो होते हैं वह अभी भी जीवित रहने के लिए सक्षम होते हैं, तो उसी को ड्रॉट टॉलरेंस कहते हैं। देखिए ड्रॉट तो अलग चीज होता है, ड्रॉट क्या होता है, सूखा क्या होता है, पहले सूखा जान लीजिए, ठीक है। तो जब लंबे समय तक वर्षा नहीं होती है तो जिस स्थान पर लंबे समय तक वर्षा नहीं होती उस स्थान को सूखा बोलते हैं, या ऐसा क्षेत्र जहाँ पर लंबे समय तक वर्षा नहीं होती उसको सूखा बोला जाता है, ठीक है। तो सूखा यह हो गया। अब बात आती है सूखा टॉलरेंस का होता है, सूखा सहनशीलता क्या होती है। तो सूखा सहनशीलता वही होता है जब बहुत अधिक सूखा पड़ेगा उससे पचास प्रतिशत ऊतक मर जाएंगे, लेकिन जो हमारा पौधा होगा वह अभी भी जीवित रहने के लिए उपयुक्त होगा, अभी भी जीवित रहने के लिए सक्षम होगा, तो ऐसी पौधे को बोला जाता है ड्रॉट टॉलरेंस। तो वह क्या कहलाता है, ड्रॉट टॉलरेंस कहलाता है, ठीक है।
तो सूखे के आघात से सहनशीलता बनाए रखने के लिए पौधों में विभिन्न यांत्रिकी उपलब्ध होती है। पौधे में क्या उपलब्ध होती है? विभिन्न प्रकार की कार्यविधि उपलब्ध होती है, जिससे उसमें पानी का संतुलन बना रहता है, जिसमें क्या होता है, उससे पानी का संतुलन बना रहता है। सूखा सहनशीलता वह क्षमता होती है, सूखा सहनशीलता वह क्षमता होती है जिसके द्वारा एक पौधा शुष्क या सूखे की स्थिति के दौरान अपने बायोमास उत्पादन को बनाए रखता है। ठीक है, यदि कोई पूछ दिया सूखा सहनशीलता क्या, तो आप लोग पहले बताएंगे कि सूखा सहनशीलता वह आघात है जिससे 50% ऊतक मर जाते हैं। क्या होता है, 50% ऊतक जो होते हैं वह मर जाते हैं, लेकिन पौधा जो होता है वह अभी भी जीवित रहने के लिए सक्षम होता है। सबसे अच्छा डेफिनेशन इसका ये, सबसे अच्छा पॉइंट इसका यही है। ठीक है, ऊतक 50% मर जाएंगे लेकिन हमारा जो पौधा होगा वह अभी भी जीवित रहने के लिए सक्षम होगा। फिर मैंने बताया कि सूखा के आघात से सहनशीलता बनाए रखने के लिए पौधे में विभिन्न प्रकार के कार्यविधि उपलब्ध होती है, जिससे उनमें पानी का संतुलन बना रहता है। उसके बाद अगला पॉइंट इसी में है, सूखे के सहनशीलता वह क्षमता है जिसके द्वारा एक पौधा शुष्क या सूखे की स्थिति के दौरान अपने बायोमास उत्पादन को बनाए रखता है। क्या करता है? अपने बायोमास उत्पादन को बनाए रखता है, जैव भार के उत्पादन को बनाए रखता है। ठीक है, कुछ पौधे प्राकृतिक रूप से शुष्क परिस्थितियों के अनुकूल होते हैं। कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो प्राकृतिक रूप से शुष्क शुष्क परिस्थितियों के अनुकूल होते हैं। कुछ पौधे विशेष रूप से मक्का, गेहूं और चावल जैसी फसलें आनुवांशिक इंजीनियरिंग के माध्यम से बनाई गई होती हैं, जिस जो क्या करती है, सूखा के प्रति सहनशील हो जाती हैं। ठीक है, तो मैंने बताया कि कुछ पौधे विशेष रूप से मक्का, गेहूं और चावल, इन सभी को क्या किया जाता है, आनुवांशिक इंजीनियरिंग के माध्यम से ऐसी वैरायटी तैयार कर दी जाती है जो सूखा के प्रति सहनशील हो, जो सूखा को सहन करने वाली हो। ठीक है, संचयन अपचयन क्रिया पर अनेक पादप चयापचय क्रिया जैसे कार्बन तथा नाइट्रोजन के संश्लेषण पर सूखे का अत्यधिक प्रभाव पड़ता है। अधिक पानी की कमी के कारण स्टोमेटा अस्थायी रूप से बंद हो जाता है और प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया समाप्त हो जाती है और पौधे पोषण की कमी से मरने लगते हैं। ठीक है, और पौधे क्या करते हैं, पोषण की कमी से मरने लगते हैं। परंतु जिन पौधे में स्टोमेटा आंशिक रूप से खुलता है वहां प्रकाश संश्लेषण चलता रहता है और पौधे बच जाते हैं। ठीक है, तो यही प्रक्रिया होती है। देखिए, जब स्टोमेटा पूरी तरह से बंद हो जाता है तो प्रकाश संश्लेषण नहीं हो पाता, तो भोजन नहीं बना पाता पौधा, तो वह क्या करता है, मर जाता है, सूख जाता है। परंतु जिस पौधे में स्टोमेटा थोड़ा सा भी खुला रहेगा, आंशिक रूप से खुला रहेगा, वहां पर प्रकाश संश्लेषण चलता रहता है और पौधा बच जाता है। सूखे की स्थिति में प्रोटीन का विघटन अमीनो अम्लों में होने लगता है। सूखा जब पड़ता है उस स्थिति में प्रोटीन जो होता है उसका विघटन एमिनो अम्ल में होने लगता है। सूखा अवरोधी फसलों के पौधों में आरएनए संश्लेषण चालू रहता है। जो सूखा अवरोधी फसल होती है उनके पौधे में आरएनए संश्लेषण जो होता है RNA ribose nucleic acid संश्लेषण जो होता है वह प्रारंभ रहता है। नई पुरानी पत-, नई पत्तियां पुरानी पत्तियों के स्थान पर सूखा सहन करती हैं। ऐसा न प्रोटीन की अधिक मात्रा के कारण होता है। पौधों में वाष्पोत्सर्जन करने वाले अंग मर जाते हैं और प्रजनन सामग्री सुरक्षित रहती है। तो यह था आप लोगों का ड्रॉट टॉलरेंस। अब बात आती है कि सूखा प्रतिरोधी दो वैरायटी का नाम बताना है कि इसके राइस के, तो उसको भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो राइस का दो सूखा प्रतिरोधी वैरायटी जो मैंने अभी सुबह बताया था आप लोगों को, सवर्णा, सवर्णा याद करिए, एकदम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, S U B one drought guard. तो यह था चावल की दो सूखा प्रतिरोधी वैरायटी, ठीक है, सूखा सहनशील वैरायटी। तो उम्मीद करते हैं यह जो क्वेश्चन था आपको अच्छे समझ में आया होगा। सूखा सहनशीलता एग्जाम में आएगा और आएगा, ठीक है। सूखा सहनशीलता क्या होता है? तो सूखा वह आघात है जिससे 50% ऊतक मर जाते हैं परंतु पौधे अभी भी जीवित रहने के लिए सक्षम होते हैं। ऐसी स्थिति को ड्राट टॉलरेंस बोला जाता है। यदि क्वेश्चन ने पूछ दिया कि पौधे सूख क्यों जाते हैं जल की कमी से, तो आप लोग बताएंगे जब संचयन अपचयन क्रिया होती है उस समय पादप चयापचय क्रिया, पादपों में चयापचय क्रिया जैसे कार्बन तथा नाइट्रोजन के संश्लेषण पर सूखा जो होता है वह प्रभाव डालता है, जिससे क्या होता है अधिक पानी की कमी के कारण स्टोमेटा अस्थायी रूप से बंद हो जाता है। पानी की कमी के कारण क्या होता है, स्टोमेटा अस्थायी रूप से बंद हो जाता है और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया समाप्त हो जाती है। जब स्टोमेटा बंद हो जाएगा तो प्रकाश संश्लेषण नहीं हो पाएगा। उससे क्या होता है, उससे पौधे के पोषण में कमी हो जाती है और पौधे होते हैं वह क्या होते हैं, मरने लगते हैं। पौधे के पोषण में कमी होती है और पौधे मरने लगते हैं। परंतु जिन पौधों में स्टोमेटा आंशिक रूप से खुलता है, वह पौधा जिसमें स्टोमेटा क्या होता है आंशिक रूप से खुलता है, वहां प्रकाश संश्लेषण चलता रहता है और पौधे जो होते हैं वह क्या होता है बच जाते हैं। पौधे क्या करते हैं, बच जाते हैं, ठीक है। स्टोमेटा जब बंद हो जाएगा तो पौधे मर जाएंगे, खुला रहेगा तो पौधे बच जाएंगे। तो यह था आप लोगों का ड्राट टॉलरेंस, ये सूखा प्रतिरोध, सूखा सहनशीलता से आप क्या समझते हैं, संक्षेप में बताइए। सूखा सहनशील धान की दो वैरायटी के बारे में बताइए, मैंने बता दिया। अगला क्वेश्चन है पलवार। पलवार से आप क्या समझते हैं, पलवार का मृदा गुण पर क्या प्रभाव पड़ता है। देखिए जो क्वेश्चन जैसे मैंने बताया क्या आप लोगों को सूखा सहनशीलता, हम लोगों का सब्जेक्ट क्या है, पहले आप लोग सब्जेक्ट के बारे में जान लीजिए। सब्जेक्ट का नाम है Rainfed farming, मतलब शुष्क खेती या शुष्क भूमि खेती बोल सकते हैं, या बारानी खेती या वर्षाधीन खेती, इस नाम उसी से जाना जाता है। तो हमें इसमें क्या करना है, हमें इसमें कम पानी में खेती करना है। हम लोग को कोई ऐसा सिस्टम यूज करना पड़ेगा जिससे हम लोग यदि पानी दे तो बहुत अधिक दिन तक खेतों में नमी बनाए रखे, तो उसके लिए हमें जो भी प्रोसेस होता है वो सब करना पड़ेगा। इसके लिए मैंने पढ़ा, मैंने आप लोग को बताया पहले ड्रॉट टॉलरेंस क्या होता है, सूखा सहनशीलता क्या होती है। अब मैं आप लोग बताऊंगा मल्च क्या होता है, पलवार क्या होता है, ठीक है। उसके पहले मैंने बताया कि शुष्क क्षेत्र क्या होता है या बारानी कृषि क्या होती है। चलिए देखते हैं आगे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो भी मैं बता रहा हूँ। देखिए अगला क्वेश्चन है पलवार से आप क्या समझते हैं। पलवार को हिंदी में बोला जाता है, सॉरी पलवार को इंग्लिश में बोला जाता है मल्च। क्या बोला जाता है, मल्च। पलवार को क्या बोला जाता है, मल्च।
तो मल्च क्या होता है? तो खेत, क्यारी, गार्डन, यार्ड या गमले की खुली मिट्टी को ढकने की प्रक्रिया को मल्चिंग कहते हैं। ठीक है, देखिए मल्चिंग और मल्च क्या होता है, दोनों में थोड़ा सा अंतर। मल्चिंग क्या होता है, जैसे मान लीजिए आपका खेत है, ठीक है, इस खेत में आप किसी फसल की बुआई किए हैं, तो यह क्या कहलाएगा, इसके ऊपर आप क्या करेंगे, कोई भी माध्यम जैसे प्लास्टिक से ढक देंगे या किसी घास फूस से ढक देंगे, तो यह क्या कहलाएगा, मल्चिंग कहलाएगा। और जिस चीज से आप ढक रहे हैं, जैसे घास से ढक रहे हैं तो घास क्या कहलाएगी, मल्च कहलाएगी, प्लास्टिक क्या कहलाएगी, मल्च कहलाएगी। तो यह था मल्च और मल्चिंग। तो फिर सुनिएगा, खेत, क्यारी, गार्डन, यार्ड या गमले में खुली मिट्टी को ढकने की प्रक्रिया को मल्चिंग कहते हैं। जिस मटेरियल से इसे किया जाता है उसे मल्च कहते हैं। जैसे मान लीजिए आपको क्या बोना है, करेला बोना, करेले की बुआई करना, जैसे मैं इसमें करेले की बुआई किया हूँ, ठीक है, तो उसमें क्या किया मैं, मल्चिंग मल्चिंग मेथड से मैंने करेले की बुआई किया, मल्चिंग किया। उसमें मल्चिंग क्यों किया, क्योंकि पानी की बहुत ज्यादा दिक्कत होती है, इसकी वजह से मैंने मल्चिंग किया। मल्चिंग से क्या होता है, मल्चिंग से होता है हमारी जो भूमि होती है वह पूरी ढक जाती है। मैंने जीरो दशमलव थ्री माइक्रोमीटर जो होता है, एम एम जो होता है, उतनी मोटी माइक्रोमीटर, उतनी मोटी मैंने प्लास्टिक लाई खरीद कर मार्केट से, उसके ऊपर क्या किया मैंने अपने खेत में बिछा दिया, उसको फैलाकर, ठीक है। उसके बाद उसमें जहाँ जहाँ पर हमें बीज डालना वहाँ वहाँ पर मैंने थोड़ा सा उसको काट कर वहाँ पर बीज डाल दिया। इससे क्या होगा, इससे हमारा बीज यहाँ से निकलेगा, यहाँ से निकलेगा, यहाँ से निकलेगा, यहाँ से, यहाँ से बीज हमारा निकलेगा। निकलने के बाद क्या होगा, हमारी जो भूमि है वो पूरी तरह से ढकी रहेगी। उससे क्या होगा, यदि मैंने एक बार पानी दे दिया तो यह नमी जो है इस पूरी भूमि में बनी रहेगी, बहुत अधिक दिन तक नमी रहेगी। इससे क्या होगा, इससे हमें बार बार पानी नहीं देनी पड़ेगी। और मल्च से क्या होता है, हमारे जो पौधे होते हैं उनकी जड़ें होती हैं बहुत अंदर तक जाती है, क्योंकि नमी हमेशा उसको मिला रहता है, ठीक है, इसकी वजह से। तो यह होता है हमें मल्च से लाभ। इससे क्या होता है, इससे वाष्पोत्सर्जन नहीं हो पाता है, वायुमंडल का कनेक्शन जो होता है वह जल से टूट जाता है, नमी से टूट जाता है, वाष्पोत्सर्जन नहीं हो पाता, मिट्टी जो होती है उसमें नमी अधिक समय तक बनी रहती है, इसलिए हम लोग ड्रॉट सॉरी इसलिए हम लोग मल्च का यूज करते हैं। तो मैंने बताया मल्च क्या होता है। मल्च देखिए मैंने ये क्या किया, प्लास्टिक ला के इसके ऊपर बिछाया, इसके बाद यहाँ से जगह बनाकर मतलब वहाँ से काट कर मैंने इसमें बीज को डाल दिया, इससे हमारा पौधा निकलेगा। तो हमने जो यहाँ पर इस प्लास्टिक को लगाया, इसे लगाने के प्रोसेस को बोला जाता है मल्चिंग, और जो प्लास्टिक मैंने लगाया इस प्लास्टिक को बोला जाएगा मल्च। ठीक, उम्मीद करते हैं मल्च और मल्चिंग समझ में आ गया। चलिए अब देखते हैं शुरू से, फिर से समझ में आ जाएगा सर। ठीक है, तो खेत, क्यारी, गार्डन, यार्ड या गमले की खुली मिट्टी को ढकने की प्रक्रिया को मल्चिंग कहते हैं। जिस मटेरियल से इसे किया जाता है उसे मल्च कहते हैं। पौधे के आसपास की जड़ वाली क्षेत्र मृदा को पलवार या मल्च से ढकने की प्रक्रिया को मल्चिंग कहते हैं। मल्च एक विशेष प्रकार का पौधों की देखभाल करने जिसमें फसलों की जड़ों की बोई गई विभिन्न सामग्रियों को ढक दिया जाता है। इससे भूमि की नमी सुरक्षित रहती है और पानी का बहाव कम होता है। मल्च मिट्टी के तापमान को भी संतुलित रखता है, फसलों को उचित मौसम प्रदान करता है। इसके अलावा यह मिट्टी की संरचना को सुधारता है और फसलों की उत्पादकता में सहायक होता है। और एक बात, मल्चिंग आप जहाँ पर करेंगे वहां पर देखेंगे केचुआ जो होता है वह बहुत ज्यादा आ जाता है। केचुआ आता है तो वह क्या करता है, नीचे जाता है फिर ऊपर आएगा, नीचे जाएगा फिर ऊपर आएगा। उससे क्या होगा, उससे आपकी खेत की जो संरचना है वो उसमें भी अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है। ठीक है, तो मिट्टी की संरचना को भी सुधारता है और फसलों की उत्पादकता में सहायक होता है। मल्च की प्रक्रिया से मल्च की प्रक्रिया से खेती में पानी का उपयोग बहुत कम होता है और मिट्टी में नमी को संरक्षित करता है, जिससे पौधे को अधिक उपजाऊ बनाया जा सकता है। जिससे क्या कहता है, खेत को अधिक उपजाऊ बनाया सकता है, जिससे पौधे जो होते हैं वह अधिक उपज देते हैं। ठीक है, अब बात आता है, इसमें क्वेश्चन था कि मल्च से आप क्या समझते हैं, पलवार का मृदा गुण पर क्या प्रभाव पड़ता है, जो मल्च है उसका मृदा के गुण पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो चलिए देखते हैं मल्च का मृदा के गुण पर प्रभाव। जिसमें पहला पॉइंट है नमी और जल संरक्षण। मल्च जो होता है वह नमी और जल का संरक्षण करता है। क्या करता है? नमी और जल संरक्षण, नमी और जल संरक्षण। तो मल्च जो होता है क्या करता है, मृदा में नमी और जल का संरक्षण करता है। मल्च से खाद और मिट्टी नमी को संरक्षित करता है। मल्च से क्या होता है, मल्च जो होता है वह खाद और मिट्टी में नमी को संरक्षित करता है, जिससे जल का अपवाह धीमा होता है और जल संरक्षण होता है। इससे सूखे की स्थिति में मिट्टी का नमी बना रहता है, जिससे पौधे को उचित मात्रा में नमी मिलता है। इतना बात आप लोगों को नहीं याद रखना है, थोड़ा बड़ा हो गया मैं पढ़ने लगा तो आप लोग क्या याद रखना है, मल्च जो होता है वह हमारे मिट्टी में नमी और जल को संरक्षित करता है। ठीक है, दूसरा पॉइंट मिट्टी की तापमान को नियंत्रण। तो मृदा पर, मृदा की सतह पर मल्च का उपयोग करने से मृदा तक सौर विकिरण को पहुंचने में बाधा उत्पन्न होती है, जिससे तापमान का नियंत्रण होता है और पौधे को उचित मात्रा में मौसम मिलता है। तीसरा पॉइंट है मिट्टी की संरचना। तो मल्च मिट्टी की संरचना को सुधारता है, उसे नमीयुक्त बनाए रखता है, जिससे पौधे की जड़ें आसानी से फैल सकती हैं। ठीक, चौथा है मिट्टी की जीवन शक्ति। तो मल्च में शामिल जैविक सामग्री मिट्टी की जीवन शक्ति को बढ़ाती हैं, जिससे उसमें कीटों और मिट्टी में मिट्टी संबंधित रोगों का प्रबंधन किया जा सकता है। अगला है पोषक तत्वों की उपलब्धता। तो मल्च में शामिल कई सामग्रियों से मिट्टी में पोषक तत्वों की उपलब्धता बनी रहती है, जिससे पौधे की वृद्धि में सुधार होता है और उसकी उत्पादकता बढ़ती है। इन सभी प्रभावों के कारण मल्च मिट्टी की गुणवत्ता सुधारता है, उसे उत्पादकता में वृद्धि करने में मदद करता है। तो यह था मल्च, मल्च का मृदा गुणों पर प्रभाव। उम्मीद करते हैं आपको यह भी क्वेश्चन अच्छे समझ में आ गया होगा। तो मल्च का मृदा गुण पर क्या प्रभाव मिला, मैंने बताया नमी और जल का संरक्षण करता है, मिट्टी के तापमान को नियंत्रित करता है, मिट्टी की संरचना को सुधारता है, मिट्टी की जीवन की जीवन शक्ति को बढ़ाता है, पोषक तत्वों की उपलब्धता को उपलब्ध करवाता है। ठीक है, तो यह भी क्वेश्चन आपको अच्छे समझ में आ गया। चलिए देखते हैं अगला, सूखे की स्थिति में फसल अनुकूलन के बारे में वर्णन कीजिए। ठीक है, सूखे की स्थिति में फसल अनुकूलन के बारे में वर्णन कीजिए। तो जब सूखा पड़ जाता है उस स्थिति में फसल अनुकूलन के बारे में हमें वर्णन करना है। तो फसलों में संरचनात्मक अथवा दैहिक परिवर्तन के द्वारा एक विशेष परिवेश अथवा वातावरण में जीवित रहने और प्रजनन करने की क्षमता को अडेप्शन या अनुकूलन कहते हैं। ठीक है, CropAdaptation इसको बोला जाता है, इसको बोला जाता है CropAdaptation, इंग्लिश में बोला जाता है इसको CropAdaptation.
under drought condition, ठीक है, drought adaptation under under drought condition, ठीक है, सूखे की स्थिति में फसल अनुकूलन के बारे में वर्णन करना है। तो अनुकूलन क्या होता है, सबसे पहले यह जानना जरूरी है। अनुकूलन तो फसलों में संरचनात्मक अथवा दैहिक परिवर्तन के द्वारा एक विशेष परिवेश अथवा वातावरण में जीवित रहने और प्रजनन करने की क्षमता को अडेप्शन कहा जाता है। क्या कहता है? अडेप्शन कहा जाता है, ठीक है। अब सूखा क्या होता है, तो नमी, आघात, पानी की कमी की दिशा में पड़ने वाले कुप्रभाव को सूखा आघात कहते हैं। सूखे की स्थिति में फसल अनुकूलन के लिए हमें निम्न प्रोसेस को अपनाना चाहिए। पहला है उपयुक्त फसल का चयन। तो हमें ऐसा फसल का चयन करना चाहिए जो सूखे के प्रति क्या हो, सहनशील हो, जो सूखा को सहन करने वाली हो, हमें ऐसे फसल का चयन करना चाहिए, ठीक है। नमी की कमी की स्थिति में किसानों को उपयुक्त फसल का चयन करना महत्वपूर्ण होता है। ऐसी फसलों का चयन करें जिसे कम पानी की आवश्यकता होती है और जो नमी की कमी की स्थिति में भी अच्छी पैदावार देती हो, या सूखा और अधिक फसलों का चुनाव करना चाहिए। दूसरा है, हमें जिस स्थान पर बुआई करना, जिस स्थान पर उसकी खेती करना करना है, वह खेती जो है वह शुद्ध होनी चाहिए, साफ सुथरी होनी चाहिए। मतलब वहां पर पहले से ऐसा नहीं हो कि कोई फसल बुआया गया उसका कुछ पार्ट हो, उससे क्या होगा, उससे उसमें का रोग इसमें आकर लग सकता है। तीसरा पॉइंट है, जो भूमि है वह वाटर होल्डिंग कैपेसिटी वाली होनी चाहिए, मतलब अधिक जल धारण क्षमता वाली होनी चाहिए, ठीक है। इस प्रकार से हमें खेती होनी चाहिए। तो यह जो क्वेश्चन है, इस मैराथन Class के बाद एक वीडियो आएगा, उसमें इस क्वेश्चन को मैं पूरा अच्छे से बताऊंगा, ठीक है। इसमें थोड़ा सा इसमें मैंने कम बताया आप लोगों को। और चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, बारानी कृषि किसे कहते हैं? ये तो मैंने इसको बता दिया था, चलिए फिर से देख लेते हैं। बारानी कृषि कहता मैंने बताया सिंचाई किए बिना ही कृषि करने की तकनीक को बारानी कृषि कहते हैं। फिर क्वेश्चन है, शुष्क खेती किसे कहते हैं, ठीक है। शुष्क खेती किसे कहते हैं, देखिए थोड़ा सा इन तीनों में अंतर रहेगा। शुष्क खेती क्या है, तो ऐसा क्षेत्र जहां पर वार्षिक वर्षा 750 mm से कम होता हो, 750 mm से कम होता हो, वहां शुष्क क्षेत्र, शुष्क खेती अपनाई जाती है, ठीक है। ऐसे क्षेत्रों में शुष्क खेती अपनाई जाती है। इन क्षेत्रों में फसलों का नष्ट होना सामान्य बात होता है। इस, इस प्रकार की जो भूमि होती है वहां पर फसल का नष्ट होना सामान्य बात होता है। ऐसा स्थिति कब आता है, तो ऐसा स्थिति तब आ जाता है जब लंबे समय तक बारिश नहीं होती है। तो इस प्रकार के क्षेत्र में नमी संरक्षण की तकनीक को अपनाकर, तरीकों को अपनाकर खेती करनी चाहिए। अगला है ड्राई लैंड फार्मिंग। शुष्क फार्मिंग मतलब dry farming. Dry land farming क्या होता है, तो ऐसा क्षेत्र जहां पर वार्षिक वर्षा 750 से 1150 mm तक होता हो, 750 से 1150 mm तक होता हो, ऐसे क्षेत्र में शुष्क भूमि कृषि अपनाई जाती है। ऐसे क्षेत्रों में फसल का नष्ट होना, फसल जो होते हैं वह dry farming से कम नष्ट होते हैं और इस क्षेत्रों में भी नमी संरक्षण तकनीक को अपनाकर खेती की जाती है, ठीक है।
अगला है Rainfed farming. तो Rainfed farming क्या होता है? ऐसा क्षेत्र जहां पर वार्षिक वर्षा ग्यारह सौ पचास एम एम से अधिक होती है वहां पर खेती करना Rainfed farming कहलाता है। तो यह तीनों था, तीनों में थोड़ा थोड़ा अंतर है। शुष्क खेती में ग्यारह सौ पचास सॉरी सात सौ पचास एम एम से कम वर्षा होगी, शुष्क भूमि कृषि में सात सौ पचास एम एम से ग्यारह सौ पचास एम एम तक होगी, और Rainfed farming बारानी कृषि में क्या होगा, वर्षा धारित खेती में ग्यारह सौ पचास एम एम से ज्यादा वर्षा होगी, वार्षिक वर्षा की बात कर रहा हूं मैं, ठीक। अगला है सूखा क्या है? तो सूखा क्या है? ड्राट, व्हाट इज ड्राट? तो ड्राट क्या है? तो सूखा एक विशिष्ट प्रक्रिया है जो किसी लंबे समय तक, जो कि लंबे समय तक वर्षा के अभाव एवं तीव्र वाष्पीकरण की प्रक्रिया से निर्मित होता है। जब लंबे समय तक वास वर्षा नहीं होता है और वाष्पीकरण प्रक्रिया होती है वह तीव्र होती है तो वहां पर सूखा हो जाता है। यह मृदा में वह नमी की अवस्था होती है, वह स्थिति होती है जिससे पौधे सामान्य वृद्धि एवं परिपक्वता करने में असफल होते हैं, जिससे पौधे सामान्य वृद्धि और परिपक्वता करने में असफल होते हैं। अगला क्वेश्चन है संरक्षित खेती क्या है? संरक्षित कृषि क्या है? यह क्वेश्चन आप लोग याद कर लेंगे तो आपको तीन सब्जेक्ट में भी काम आएगा और तीनों में इंपॉर्टेंट है, तीनों में पूछ सकता है। संरक्षित खेती क्या है? इसे सुरक्षात्मक कृषि भी कहते हैं, इसे प्रिसीजन एग्रीकल्चर भी कहते हैं। तो प्रिसीजन एग्रीकल्चर क्या है? तो आप लोग बहुत अच्छा एग्जाम्पल, मैं इसका डेफिनेशन आप लोग बताऊंगा तो आप लोग सुनिएगा। कृषि संसाधनों का कम से कम प्रयोग करके, अब बात आती है कृषि संसाधन क्या क्या, जैसे आपको किसी भी चीज की खेती करने के लिए किस किस चीज की आवश्यकता होती है, आपको एक बीज की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है, उर्वरक की आवश्यकता पड़ती है, पानी की आवश्यकता पड़ती है, मृदा की आवश्यकता पड़ती है। और मृदा की तो कमी कर नहीं सकते हैं, मृदा की भी आवश्यकता पड़ती है, उपकरणों की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। तो वही बोल रहा है कि कृषि का जो भी संसाधन, ये सब कृषि क्या है, ये सब कृषि के संसाधन है। तो कृषि संसाधनों का कम से कम प्रयोग करके पर्यावरण को ध्यान में रखते हुए गुणवत्तापूर्ण एवं अधिक उत्पादन प्राप्त करने की प्रक्रिया को ही प्रिसीजन एग्रीकल्चर कहते हैं, ठीक है। हम इस प्रकार से खेती करेंगे कि हमारी जो कृषि संसाधन है उसका उपयोग बहुत ही कम मात्रा में हो और उससे पर्यावरण को भी कोई हानि न हो, उससे पर्यावरण को हानि न होते भी, भी हमें अच्छा उत्पादन प्राप्त हो और गुणवत्तापूर्ण उत्पादन प्राप्त हो, तो ऐसे कृषि को हम बोलते हैं संरक्षित कृषि, ठीक है। जैसे मान लीजिए एक क्षेत्र है, ठीक है, एक खेत है एक बीघे का या एक हेक्टेयर मान लीजिए, एक हेक्टेयर का खेत है, इसमें मैं मान लीजिए आप लोग गेहूं की बुआई कर रहे हैं तो गेहूं का सीड रेट कितना होता है, मान लीजिए गेहूं का सीड रेट मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए आप लोग सत्तर से अस्सी के जी एक हेक्टेयर में सीड का पहले प्रयोग करते थे, ठीक है, जब आप लोग प्रिसीजन एग्रीकल्चर नहीं कर रहे थे उस समय। तो आप लोग को क्या मैंने बताया कि कृषि संसाधनों का कम से कम प्रयोग करके, तो आप इस बीज को क्या करेंगे, सत्तर में से पचास ही किलो बीज को यूज करेंगे, ठीक है। सत्तर में से पचास किलो का यूज करेंगे। आप मान लीजिए खाद डाला जाता है सौ के जी, उसमें से सौ के जी में से इसको साठ के जी ही यूज करेंगे। और आप लोग पानी दे रहे थे पांच बार, अब तीन ही बार पानी देंगे। इसको मतलब क्या हो गया कि जो भी कृषि संसाधन है उसका कम से कम प्रयोग करके, कृषि संसाधनों का कम से कम प्रयोग करके पर्यावरण को ध्यान में रखते हुए गुणवत्तापूर्ण अधिक उत्पादन प्राप्त करने की प्रक्रिया को ही प्रिसीजन एग्रीकल्चर बोला जाता है। तो यह बात होगी प्रिसीजन एग्रीकल्चर की। आगे देखेंगे मिश्रित खेती क्या है, ठीक है। मिश्रित खेती, मिक्स्ड क्रॉपिंग या मिक्स्ड फार्मिंग बोला जाता है इसको। मिश्रित कृषि क्या है, तो जब फसलों के उत्पादन के साथ साथ पशुपालन भी किया जाता है तो उसे मिश्रित कृषि कहते हैं। मिश्रित खेती, सॉरी, मिश्रित खेती और मिश्रित फसल में अंतर है, ठीक है। मिश्रित फसल क्या होता है, मिश्रित खेती क्या होता है, दोनों में बताऊंगा। तो मिश्रित खेती क्या होती है, जब हम लोग फसल उत्पादन के साथ साथ पशुपालन भी करेंगे तो ऐसे प्रकार की खेती को कहेंगे मिश्रित खेती। जब एक बार में एक से अधिक फसल को एक ही जगह पर एक ही खेत में उगाया जाता है तो उसे मिश्रित फसल कहते हैं। जब फसल के साथ साथ पशुपालन करेंगे तो मिश्रित फार्मिंग कहलाएगा, और जब एक फसल के साथ अन्य फसल को भी बुआई करेंगे, अन्य फसल को भी उगाएंगे तो उसको बोला जाता है मिश्रित फसल, ठीक। आगे जानेंगे स्ट्रिप क्रॉपिंग क्या होता है। देखिए स्ट्रिप क्रॉपिंग मतलब क्यों हम लोग इसका यूज करेंगे, क्योंकि यह क्या करता है, हमारे मृदा में नमी को बचाता है, मतलब पानी की कमी, पानी की अधिक मात्रा को कम करता है, ठीक है। इसमें कम पानी लगता है, इसकी वजह से हम लोग स्ट्रिप क्रॉपिंग का भी यूज करेंगे, इसी के बारे में जानेंगे। तो खेती की एक ऐसी विधि है जिसमें एक खेत को लंबी सकरी पट्टियों में विभाजित किया जाता है, जिसे फसल रोटेशन प्रणाली में वैकल्पिक किया जाता है। अब फसल रोटेशन क्या होता है, तो फसल रोटेशन क्या होता है, मतलब फसलों को अदल बदल कर बोना, ठीक है। फसलों को अदल बदल कर बोने की प्रोसेस को बोला जाता है क्रॉप रोटेशन। जल संचयन क्या होता है मैंने आप लोगों को बता दिया है, ठीक है। अब देखेंगे ड्रिप सिंचाई क्या होती है, ड्रिप इरिगेशन। तो ड्रिप इरिगेशन क्या होता है, ड्रिप इरिगेशन मतलब ये होता है कि बूंद बूंद, जहां पर जैसे मान लीजिए मैंने आप लोगों को पढ़ाया था मल्च, मल्च अभी मैंने आप लोग को बताया ना कि मैं मल्च करेला का किया हूँ, <laughs> जैसे मैं आप लोग एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, ठीक है। तो मैंने बताया था यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर इस प्रकार से आप लोग फसल को लगा दिए हैं, इस प्रकार से आपका फसल जो है वो निकल गया है। अब इसको आपको पानी देना है, यदि पूरे खेत को भरेंगे तो बहुत ज्यादा पानी लगेगा, ठीक है। ड्रिप इरिगेशन में क्या होता है, एक पाइप वही होती है, पतली सी पाइप होती है, ठीक है। यहाँ पर पौधा है तो यहाँ पर एक छोटा सा छिद्र रहेगा, यहाँ पर एक छोटा सा रहेगा, एक यहाँ पर रहेगा, यहाँ पर, यहाँ पर। इससे क्या होगा, इस पाइप में पानी डालेंगे और प्रेशर से डालेंगे तो यह जो छिद्र, इससे पौधे के पास पानी चला जाएगा, पौधे को पानी मिल जाएगा। इसी पाइप से हम लोग पौधे को खाद भी दे सकते हैं। इससे क्या होता है, सॉरी हाँ सही है, ठीक है। तो इसमें क्या किया जाएगा, पौधे जो है यहाँ पर इसको बूंद बूंद करके पानी दिया जाएगा, ठीक है, बूंद बूंद करके पानी यहाँ पर गिरेगा। इससे क्या होगा, इससे पानी जो है बहुत कम मात्रा में लगेगा और पूरे फसलों को मिल जाएगा। क्या करेगा, पौधे के जड़ के पास जाकर गिरेगा, इससे पानी बहुत कम मात्रा में लगेगा। इसी में से खाद को भी देंगे, इससे क्या होगा, खाद भी बहुत कम मात्रा में लगेगी। तो यह सिंचाई की एक ऐसी विधि है जिसमें पानी और खाद की बचत होती है। इस विधि में पानी को पौधे की जड़ों में जड़ों पर बूंद बूंद करके टपका टपकाया जाता है। इस कार्य के लिए वाल्व, पाइप, नालियों तथा इमीटर नेटवर्क लगाना पड़ता है। इसे टपक सिंचाई या बूंद बूंद सिंचाई भी कहते हैं। इसे टपक सिंचाई या बूंद बूंद सिंचाई भी कहते हैं। स्प्रिंकलर सिंचाई का क्या होता है, तो स्प्रिंकलर सिंचाई की यदि बात करें तो यह भी सिंचाई की एक ऐसी विधि है जिसमें पानी को बौछार की तरह पौधों पर डाला जाता है। इसमें क्या होता है, स्प्रिंकलर सिंचाई में यह पानी एक देखिए एक उपकरण होता है, ठीक है, उससे क्या होता है, जैसे बारिश नहीं होती है, बारिश उसी टाइप यह इतना बड़ा उर्वरक होता है या गोल गोल घूमता है, क्या होता है, गोल गोल घूमता है या इधर उधर इस, इसी प्रकार से मैं आप लोगों को दिखा दूंगा अगले वीडियो में। उस प्रकार से घूमकर क्या करता है, बारिश के पानी की तरह क्या करता है, पानी गिराता है, जिससे क्या होता है, जिससे पानी होता है भूमि पर तैरता नहीं है, उससे पानी जमीन सूख नहीं पाता है, मतलब पानी के अंदर जमीन सूख नहीं पाता है और कम पानी में हम लोग पूरी फसल को सिंचाई कर सकते हैं बहुत कम समय में। तो इसलिए यहाँ पर स्प्रिंकलर सिंचाई का यूज किया जाता है, क्योंकि हम लोगों का जो सब्जेक्ट है ना, इसमें पढ़ाना है कि हम लोग कम पानी की उससे खेती कैसे करें, तो इस प्रकार से हम लोग स्प्रिंकलर सिंचाई से भी कम पानी में सिंचाई कर सकते हैं। तो यह भी सिंचाई की एक ऐसी विधि है जिसमें पानी को बौछार की तरह पौधों पर डाला जाता है, जिससे पौधे वर्षा पर भी जिससे पौधे पर वर्षा की बूंदें पड़ती है और कम समय में अधिक सिंचाई होती है तथा जल भी कम लगता है। चलिए देखते हैं हम अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, जल समेट प्रबंधन क्या है? जल समेट प्रबंधन क्या है, इसका उद्देश्य तथा जल समेट प्रबंधन को प्रभावित करने वाले कारक का उचित प्रबंध, जल समेट के तरीके, जल समेट प्रबंधन के लाभ बताइए। तो देखिए बहुत बड़ा क्वेश्चन है, इसमें बहुत सारा आप लोगों को कवर होगा। क्वेश्चन है जल समेट प्रबंधन क्या है, सबसे पहले इसको जान लेते हैं जल समेट प्रबंधन क्या है, उसके बाद जानेंगे कि इसका उद्देश्य क्या है, फिर जानेंगे कि जल समेट प्रबंधन को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं, उचित प्रबंधन कौन सा है, जल समेट के क्या क्या तरीके हैं, जल समेट प्रबंधन के क्या लाभ हैं, तो सब कुछ देखेंगे। चलिए पहले इशारा करते हैं जल समेट प्रबंधन क्या होता है। तो जल समेट, जल समेट मतलब जल को समेटना, जल को समेटना। आपको मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ, ऐसा आप लोगों को नहीं लिखना है, लिख भी सकते हैं। जल को समेटा ही जाता है इसमें। जल को क्या किया जाता है, समेटने का मतलब होता है स्टोर करना। कुछ लोग को समेटने का मतलब नहीं पता होता, स्टोर मतलब इकट्ठा करना, ठीक है। जो जल है वह बह रहा है उसको स्टोर करना। जैसे मैंने वाटर हार्वेस्टिंग बताया ना, वह यही होता है, यही प्रोसेस होता है वाटर शेड मैनेजमेंट, ठीक है। तो जल समेट प्रबंधन को ही वाटर शेड मैनेजमेंट या वाटर हार्वेस्टिंग कहा जाता है। क्या कहा जाता है, वाटर हार्वेस्टिंग कहा जाता है। तो वाटर हार्वेस्टिंग मैंने क्या होता है, जब वर्षा ऋतु में वर्षा होती है तो अतिरिक्त जल जो भूमि पर बहने लगता है उसे नदियों, तालाबों आदि में एकत्रित करके कृषि में प्रयोग लेने की प्रक्रिया को ही जल समेट प्रबंधन कहा जाता है, ठीक है।
तो जल समेट प्रबंधन समझ में आ गया। तो ऊंची नीची भूमियों, पानी उबड़ खाबड़ क्षेत्रों में, पहाड़ी इलाकों में वर्षा के जल का जो होता है सही से उपयोग नहीं हो पाता, ठीक है। जहाँ पर पहाड़ है, उबड़ खाबड़ भूमि है, वहां पर वर्षा का जो जल होता है उसका सही उपयोग नहीं हो पाता और अधिकांश जो भाग होता है, जो बारिश होता है उसका पानी होता है वह क्या होता है, फाजिल पानी के रूप में, अतिरिक्त जल के रूप में क्या होता है, व्यर्थ होकर नाली, नदी और समुद्र में चला जाता है। यदि इसी जल को एकत्रित करके फसलों के उपयोग में लिया जाए तो निश्चय कृषि के उत्पादन कृषि के उत्पादन को काफी बढ़ाया जा सकता है। तो यह था वाटर शेड मैनेजमेंट, ठीक। अब चलिए थोड़ा सा आगे देखते हैं इसका उद्देश्य क्या है। देखिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह भी। इसका उद्देश्य क्या है, तो बहते हुए जल से होने वाली हानि पर नियंत्रण, बहते हुए जल से होने वाली हानि पर नियंत्रण। अगला पॉइंट है, इसका उद्देश्य बहे हुए अतिरिक्त जल का समुचित प्रबंध एवं सदुपयोग। जो जल बह रहा है उसको स्टोर करके उसका समुचित और सदुपयोग करना इसका दूसरा उद्देश्य है। तीसरा है भूक्षरण से होने वाली भूमि एवं जल के नुकसान को रोकना। जब पानी बहेगा तो उससे क्या होगा, उससे इरोजन होगा, इरोजन होगा क्या होगा, भूमि कटाव होगा, भूमि कटाव होगा तो उसको रोकने के लिए हम लोग क्या करेंगे, पानी को स्टोर करेंगे तो यह जल क्षरण नहीं होगा। तो इस प्रकार इसका एक उद्देश्य यह भी है कि यह जल के क्षरण को रोकता है। तो भूक्षरण से होने वाली भूमि एवं जल के नुकसान को रोकना। अगला है जल समेट क्षेत्र के उपलब्ध संसाधनों का समुचित उपयोग करना तथा वानिकी पौधे एवं चारे की फसलों तथा चारे घासों का उत्पादन करना। जल समेट क्षेत्र के उपलब्ध संसाधनों का समुचित रूप से उपयोग करके वानिकी पौधे एवं चारे की फसलों तथा चारे घास का उत्पादन को बढ़ाना भी एक उसका उद्देश्य है। तो इसमें आप लोग इतना जानिएगा कि जल समेट प्रबंधन क्या था, इसका उद्देश्य क्या है, ठीक है। <clears throat> तो जल समेट प्रबंधन मैंने क्या बताया कि जब वर्षा ऋतु में वर्षा होती है, अतिरिक्त जल जो भूमि पर बहने लगता है उसे स्टोर करके कृषि के रूप में यूज लेने की प्रोसेस प्रोसेस को बोला जाता है जल समेट प्रबंधन, ठीक है। और यदि हम लोग क्या करेंगे, जल समेट प्रबंधन करेंगे तो उससे हम लोग कृषि के उत्पादन को और भी बढ़ा सकते हैं। उसका उद्देश्य होता है कि बहते हुए जल से होने वाली हानि पर रोक नियंत्रण करना, बहे हुए अतिरिक्त जल का समुचित प्रबंधन एवं सदुपयोग करना, भूक्षरण से होने वाली भूमि एवं जल के नुकसान को रोकना, जल समेट क्षेत्र के उपलब्ध संसाधनों का समुचित उपयोग करना तथा वानिकी पौधे एवं चारे की फसलों तथा चारे घासों के उत्पादन को बढ़ाना। चलिए आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है एकीकृत वाटर शेड मैनेजमेंट कार्यक्रम, ठीक है, integrated watershed management programme I W M P, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वाटर शेड मैनेजमेंट में से ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आप लोगों के एग्जाम में आएगा, यही हो सकता है कि आ जाए, ठीक है। तो integrated watershed management programme क्या है, इसके बारे में हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो भारत का कृषि योग्य क्षेत्र 142 मिलियन हेक्टेयर, कितना है, 142 मिलियन हेक्टेयर। भारत का कृषि योग्य क्षेत्र कितना है, 142 मिलियन हेक्टेयर है, ठीक। इनमें से केवल 85 मिलियन हेक्टेयर वर्षा के ऊपर आधारित है। 85 मिलियन हेक्टेयर जो है वह वर्षा के ऊपर आधारित है।
और कम कृषि उत्पादकता, मिट्टी के क्षरण, जल धारण क्षमता की कमी और पशुधन की खराब गुणवत्ता से बहुत ज्यादा परेशान है, बहुत ज्यादा ग्रस्त है। इन सभी कारकों ने मिलकर इन क्षेत्रों में रहने वाले लोगों के लिए गरीबी और कुपोषण पैदा कर दिया है। ठीक है, तो मैंने क्या बताया अभी तक कि भारत का जो कृषि योग्य क्षेत्र 142 मिलियन हेक्टेयर है, उसमें से 85 मिलियन हेक्टेयर वर्षा आधारित है और कम कम कृषि उत्पादकता, मिट्टी के क्षरण, जल धारण क्षमता की कमी और पशुधन की खराब गुणवत्ता से बहुत ज्यादा ग्रस्त है। इन सभी कारकों ने मिलकर इन क्षेत्रों में रहने वाले लोगों के लिए घोर गरीबी और कुपोषण पैदा कर दिया है। ठीक है, तो I W I W M P का उद्देश्य मिट्टी के कटाव को रोकना, वनस्पति आवरण का पुनर्जनन, वर्षा जल संचयन की शुरुआत और भूजल स्तर को पुनर्रिचार्ज करना, रिचार्ज मतलब पुनः बढ़ाना, इसका मुख्य उद्देश्य है। I W M P का मुख्य उद्देश्य, या आपसे यहाँ पूछेगा कि एकीकृत वाटर शेड प्रबंध कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य क्या था, तो आप लोग बताएंगे कि वनस्पति आवरण का पुनर्जनन, वर्षा जल संचयन की शुरुआत, भूजल स्तर को पुनः रिचार्ज करना, ये इसका मुख्य उद्देश्य था। इन सभी समस्याओं का समाधान करने के लिए आजीविका के अवसरों में वृद्धि के माध्यम से इन लोगों के जीवन और स्वास्थ्य की गुणवत्ता में सुधार करने के लिए सभी सरकारी एजेंसियों के एक आम कार्यक्रम के तहत एक साथ लाने का प्रयास करता है। कौन? Integrated watershed management programme. Integrated watershed management programme क्या करता है? जो भी आजीविका के अवसर में वृद्धि करने वाले माध्यम है, जो भी इनके स्वास्थ्य की गुणवत्ता में सुधार करने के सरकारी एजेंसियां हैं, उन सभी को क्या करता है, एक कार्यक्रम के तहत एक एक जगह लाता है, एक साथ लाने का प्रयास करता है। I W M P जो है, I W M P का पूरा नाम integrated watershed management programme है। इसको 2009-10 में एकीकृत बंजर भूमि विकास कार्यक्रम में कार्यक्रम, रेगिस्तान विकास कार्यक्रम और सूखा प्रवण क्षेत्र कार्यक्रम जैसे विभिन्न कार्यक्रमों को एक समान एकीकृत कार्यक्रम के तहत लाने के उद्देश्य से लॉन्च किया गया था। तो एग्जाम में पूछ सकता है कि एकीकृत वाटरशेड मैनेजमेंट प्रोग्राम को कब लॉन्च किया गया था, तो 2009 या 2010 ईस्वी में आप लोग बोल सकते हैं। क्यों किया गया था? क्योंकि इससे जो होता था बहुत पानी की कमी से बहुत ज्यादा गरीबी आ गई थी। और इसका उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य था मिट्टी कटाव को रोकना, वनस्पति और पुनर्जन्म, वर्षा जल संचयन की शुरुआत, भूजल स्तर को पुनर्रिचार्ज करना। ठीक है, तो यह था आप लोगों का इसमें पहला क्वेश्चन, सॉरी अगला क्वेश्चन। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है Rainfed farming और dry farming या ड्राई लैंड फार्मिंग में क्या अंतर है, उसके बारे में पूछा है। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और मैंने इसको आप लोगों को अभी पीछे बताया कि जो Rainfed farming होता है वहां पर वार्षिक वर्षा ग्यारह सौ पचास एमएम से ज्यादा होता है, जो रे dry farming होता है वहां पर वार्षिक वर्षा सात सौ पचास एमएम से कम होता है। तो चलिए देखते हैं। तो Rainfed farming इधर है और इधर है dry farming. ठीक है, dry farming या ड्राई लैंड फार्मिंग। तो Rainfed farming क्या होता है? ऐसा क्षेत्र जहां पर वार्षिक वर्षा सात सॉरी ऐसा क्षेत्र जहां पर वार्षिक वर्षा ग्यारह सौ पचास एम एम से क्या होता हो, अधिक होता हो।
ग्यारह सौ पचास एम एम से अधिक, यहाँ पर सात सौ ग्यारह सौ पचास एम एम से कम लिख दीजिए, ठीक, सीधे ग्यारह सौ पचास एम एम से कम। Rainfed farming में वार्षिक वर्षा ग्यारह सौ पचास एम एम से अधिक होता है, dry farming में वार्षिक वर्षा ग्यारह सौ पचास एम एम से कम होता है। Rainfed farming जो होता है इसका वायु वेग जो होता है कम होता है Rainfed farming का, और dry farming का वायु वेग अधिक होता है, ठीक है। Rainfed farming में पर्याप्त वर्षा हो जाती है और अपेक्षाकृत अच्छा वितरण होता है, लेकिन जो dry farming होता है इसमें वर्षा जो होती है वह कम मात्रा के साथ साथ अनियमित रूप में होती है। अगला पॉइंट है इवापोरेशन। तो जो Rainfed farming होता है यहाँ पर वाष्पोत्सर्जन बहुत कम होता है, लेकिन जो dry farming होता है यहाँ पर वाष्पोत्सर्जन जो होता है वह बहुत अधिक होता है, ठीक है। अगला पॉइंट है जो Rainfed farming होता है इसमें फसल को नष्ट होने की संभावना जो होती है बहुत ही न के बराबर होती है, बहुत ही कम होती है। लेकिन जो dry farming होता है यहाँ पर वर्षा, यहाँ पर फसलों के नष्ट होने की संभावना जो होती है वह बहुत ही अधिक रहती है, ठीक है। तो यह था दोनों में अंतर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है जल चक्र। जल चक्र इसको इंग्लिश में बोला जाता है हाइड्रोलॉजिकल साइकिल, ठीक है, हाइड्रोलॉजिकल साइकिल। तो यह क्या होता है पहले आप लोग एक बार समझ लीजिए, ठीक है। तो इसको मैं थोड़ा सा छोटा सा ही बताऊंगा। देखिए जब पहले क्या होती है, वर्षा होती है, वर्षा होने के बाद क्या आता है, पानी जो आता है भूमि पर आता है। भूमि पे आने के बाद कुछ पानी जमीन सोख लेती है, कुछ जगहों पर कुछ पानी भर जाता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद इसका वाष्पोत्सर्जन होता है, ठीक है, वाष्पोत्सर्जन होता है। उसके बाद क्या होता है, कुल मिला जुला कर जो पानी ऊपर से आता है नीचे, नीचे से फिर चला जाता है कहाँ, ऊपर। तो यही जो नीचे आ रहा है, नीचे से फिर ऊपर चला जा रहा है, इसी वाले प्रोसेस को बोला जाता है चक्र, ठीक है। जब एक ही प्रोसेस बार बार होती है उसको बोला जाता है साइकिल, चक्र बोला जाता है। अब चलिए देख लेते हैं क्या होता है। तो वर्षा का जो पानी जमीन पर गिरता है वह पूरा भूमि क्षरण का जिम्मेदार नहीं होता। इस पानी की कुछ मात्रा जल रिसाव के द्वारा भूमि में सोख ली जाती है, कुछ वाष्पीकरण के द्वारा वातावरण में पहुंच जाता है, कुछ मात्रा गड्ढों और तालाबों में एकत्रित हो जाता है। शेष पानी की मात्रा नीचे धरातल की ओर बहती है। इस बहते हुए पानी को ही हम अपधावन या रन ऑफ वाटर कहते हैं, और पानी की यही मात्रा भूमि की क्षरण के लिए जिम्मेदार होता है। बादलों की रचना और बादलों के पानी का वितरण हमें नीचे चित्र में दिखाया गया है, लेकिन आप लोग तो चित्र देख नहीं सकते हैं। तो जल धरातल से वाष्प बनकर उड़ना, वाष्प का बादलों में परिवर्तित होना तथा पुनः चक्र पूरा वर्षा जल का धरातल पर आना, इसी प्रक्रिया को सतत चलते रहने की प्रक्रिया को क्या बोला जाता है, जल चक्र बोला जाता है। ध्यान सुनिएगा, जल जो है, जल कहाँ आएगा, धरातल पर, भूमि पर आएगा। भूमि पर आने के बाद क्या करेगा, वाष्प बनकर ऊपर उड़ेगा। ऊपर उड़ने के बाद जब बादलों में परिवर्तित हो जाएगा, फिर से बादल बनेगा, बादल बनकर क्या होगा, फिर से बारिश होगी, फिर से ये प्रोसेस बार बार रहेगा। तो इसी प्रक्रिया को सतत चलते सतत चलते रहने के कारण इसको बोला जाता है जल चक्र। जल चक्र मतलब क्या होगा, जल जो है ऊपर से आएगा पृथ्वी पर, पृथ्वी पर आने के बाद वाष्पोत्सर्जन होगा, वाष्पोत्सर्जन के बाद वाष्प बनकर ऊपर जाएगा, ऊपर जाकर बादल बनेगा, बादल बनकर फिर ये पानी नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा। तो इसी प्रोसेस को बोला जाता है हाइड्रोलॉजिकल साइकिल। क्या बोला जाता है, हाइड्रोलॉजिकल साइकिल।
एक क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है, बारानी क्षेत्रों के लिए फसल प्रबंधन को संक्षेप में समझाइए, ठीक है। या उत्तर प्रदेश में शुष्क कृषि विधि को लिखिए। उत्तर प्रदेश जो हमारा राज्य है इसमें शुष्क कृषि विधि को लिखना है। तो चलिए देखते हैं। तो अनुसंधानों के आधार पर उत्तर प्रदेश में शुष्क खेती निम्न प्रकार से की जाती है, ठीक है। जिसमें पहला उथली गहरी जुताई, पहला पॉइंट इसमें लिखिएगा आप लोग, उथली गहरी जुताई। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसलिए मैं बता रहा हूँ और वीडियो काफी लंबा भी हो गया है। तो यह क्या होता है, तो गहरी जुताइयों की तुलना में उथली जुताई भूमि में नमी संचय और सुरक्षा के दृष्टिकोण से अच्छी पाई जाती है। भारी फार्म पर देसी हल की तुलना में मेस्टन कल्टीवेटर व बक्सर हल से जुताई लाभदायक सिद्ध हुई है, सिद्ध नहीं हुई है, ठीक है। तो भारी फार्म पर देसी हल की तुलना में मेस्टन कल्टीवेटर और बक्सर बक्खर हल से जुताई लाभदायक सिद्ध नहीं हुई, इसलिए हमें क्या करना चाहिए, सैलो या सैलो जुताई करनी चाहिए, ठीक है, उथली जुताई करनी चाहिए। अगला है मेड़बंदी व कृत्रिम आवरण। देखिए हम लोग पढ़ क्या रहे हैं, उत्तर प्रदेश में शुष्क कृषि विधि किस प्रकार हम बुलाएंगे। तो अगला है मेड़बंदी व कृत्रिम आवरण। तो खेतों में ढाल में ढाल की विपरीत मेड़बंदी करने से वर्षा के पानी को खेतों में रोका जाता है। मेड़ों से पानी खेत में रोकने से यह अधिकतम मात्रा को भूमि द्वारा सोख लिया जाता है, जिससे क्या होता है, नमी बनी रहती है, ठीक है। तीसरा पॉइंट है कृत्रिम, सॉरी इसी में दूसरा पॉइंट था कृत्रिम आवरण। तो कृत्रिम आवरण क्या होता है, तो कृत्रिम आवरण प्रयोग करने से वाष्पीकरण द्वारा भूमि की सतह से होने वाली नमी की हानि को रोकने में सहायता मिलती है। साथ ही कृत्रिम आवरण खरपतवार की बढ़वार को नियंत्रित करने, उत्स्वेदन द्वारा होने वाली मृदा नमी को नष्ट करने होने से बचाता है, ठीक है। अगला है बुआई की विधि। तो इस क्षेत्र में हमें बुआई कैसे करनी चाहिए, तो कतारों में बुआई करना चाहिए। छिटकवा विधि से बुआई करने की तुलना में अधिक लाभदायक होगा क्या कि हम लोग कतारों में बुआई करें। कतारों में बुआई करने से खरपतवार के नियंत्रण में भी सहायता मिलती है और क्या होता है, हमें पानी भी कम मात्रा में देनी पड़ेगी। अगला है खाद। तो शुष्क क्षेत्रों में जीवांश पदार्थ का तेज ऑक्सीकारक होता है, ठीक है, रैपिड ऑक्सीडेशन होता है। इन भूमि में सदैव जीवांश पदार्थ की कमी होती है, वह साथ ही साथ नाइट्रोजन की कमी भी पाई जाती है। तो शुष्क क्षेत्रों में मूंगफली की खली से साठ किग्रा नाइट्रोजन प्रति हेक्टेयर और चालीस किग्रा फास्फोरस सुपर फास्फेट के रूप में देने से अधिक पैदावार प्राप्त होती है, ठीक है। अगला है बीज की दर एवं अंतरण। देखिए हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, क्वेश्चन आप लोग पहले बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या यह याद रखिएगा कि उत्तर प्रदेश में हम लोग शुष्क भूमि कृषि कैसे करेंगे, ठीक है। अगला है बीज दर एवं अंतरण। तो बीज की दर प्रति इकाई क्षेत्र कम करके या प्रति इकाई क्षेत्र पौधों का अंतरण आपस में अधिक रखकर इकाई क्षेत्र पौधे की संख्या कम कर लेते हैं। इस प्रकार प्रत्येक पौधे को अधिक क्षेत्र प्राप्त हो जाता है, जिससे यह खाद्य तत्वों व जल की काफी मात्रा में प्राप्त होता है, वह अधिक वृद्धि करता है। कहने का मतलब यह कि हम लोग क्या करेंगे, दूरी दूरी पर थोड़ा फसल को लगाएंगे, जिससे क्या होगा, दूर तक की नमी को लेगा, इससे उत्पादन में वृद्धि होगा, ठीक है। अगला है भूमि को परती रखना है हम बेसिन लिस्टिंग।
तो वर्षा ऋतु में विशेष रूप से जहाँ वर्षा कम होती है, खेत खाली रखना अगली फसल के लिए लाभदायक होता है। जहाँ पर क्या होता है, वर्षा कम होती है वहां पर खेत को खाली छोड़ देना क्या होता है, अगली फसल के लिए लाभदायक होता है, मतलब परती छोड़ देना, क्योंकि भूमि में इस समय में नमी संचय हो जाता है, नमी स्टोर हो जाता है और अगली फसल में नमी की अगली फसल में नमी होता है, मिल जाता है, नमी नष्ट नहीं होता है। ठीक है, अगला है खाली खेतों में छोटे छोटे गड्ढे तैयार करना वर्षा ऋतु में नमी सुरक्षित रखने का सबसे अच्छा उपाय है। ठीक है, जो खेत खाली वहां पर हम छोटे छोटे गड्ढे कर देंगे तो क्या करेगा, पानी अपने इसके अंदर रहेगा, इससे भूमि सोखेगी, इससे बहुत अधिक लाभ होता है। तो यह था उत्तर प्रदेश में हम लोग शुष्क भूमि कृषि को किस प्रकार कर सकते हैं और किस प्रकार हमें उत्तर प्रदेश में शुष्क भूमि कृषि करना चाहिए। तो अगला क्वेश्चन है भारतीय जल budget, water budget of India. तो भारतीय जल बजट क्या है उसको देखेंगे। तो बर्फपात को मिलाकर जो कु जो कि कुल वर्षा का दो से तीन प्रतिशत आता है। ठीक है, बर्फ बर्फपात को मिलाकर भी जो कुल वर्षा का दो से तीन प्रतिशत आता है, कितना आता है, दो से तीन प्रतिशत आता है। भारत की औसत वार्षिक वर्षा ग्यारह सौ नब्बे मिलीमीटर, कितना है, ग्यारह सौ नब्बे एम एम माना गया। भारत की औसत वार्षिक वर्षा कितना माना गया है, ग्यारह सौ नब्बे एम एम। समूचे भौगोलिक क्षेत्र में समूचे भौगोलिक क्षेत्र से प्राप्त वर्षा को यदि गहराई की इकाई में बदला जाए तो उक्त वर्षा चार सौ मिलियन चार सौ मिलियन हेक्टेयर मीटर होती है। कितनी होती है, चार सौ मिलियन हेक्टेयर मीटर आती है, जिसका साल की वर्षा को अगर इकट्ठा कर लिया जाए तो उससे 400 मिलियन हेक्टेयर क्षेत्र पर एक मीटर गहरा पानी खड़ा हो जाएगा। ठीक है, जिसमें 70 मिलियन हेक्टेयर मीटर जल भू एवं जल से वाष्पीकृत होकर पुनः वायुमंडल में चला जाएगा। 215 मिलियन हेक्टेयर जल मृदा में अंतःस्रावण प्रक्रिया द्वारा हो जाता है। इस अंतःस्रावण जल में 215 मिलियन हेक्टेयर में से एक सौ पैंसठ मिलियन हेक्टेयर मृदा पर हेक्टेयर मीटर तो मृदा द्वारा धारित कर लिया जाता है तथा शेष 50 मिलियन हेक्टेयर भूमिगत जल के रूप में नीचे चला जाता है। इस भूमिगत जल को जल में से 35 मिलियन हेक्टेयर मीटर जल ही संचित सिंचाई का अन्य कार्यों हेतु पंप द्वारा निकाला जा सकता है। कुल जल स्रोत 400 मिलियन हेक्टेयर मीटर का बाकी हिस्सा 115 मिलियन हेक्टेयर सतह पर नदी या नालों के रूप में बहता है। तो इतना ज्यादा बुरा हालात है, कहने का क्या मतलब इसका समझिएगा। यह बोल रहा है कि हमारा जो भारत देश है यहाँ पर प्रतिवर्ष ग्यारह सौ नब्बे एम एम प्रति वार्षिक वर्षा की दर से मिलियन सॉरी हमारा जो भारत देश है यहाँ पर ग्यारह सौ नब्बे एम एम की दर से वार्षिक वर्षा होती है। पूरे भौगोलिक क्षेत्र में वार्षिक वर्षा जो है यदि हम लोग उसको गहराई की इकाई में मापे तो 400 मिलियन 400 मिलियन हेक्टेयर मीटर आता है। ठीक है, जिसका अर्थ है कि यदि पूरे जो कृषि योग्य क्षेत्र है उसको उसके पानी को इकट्ठा कर लिया जाए तो 400 मिलियन हेक्टेयर जो है 400 मिलियन हेक्टेयर क्षेत्र पर हम लोग क्या कर सकते हैं, एक मीटर तक पानी भर सकते हैं, जिसमें से 70 मिलियन हेक्टेयर यदि हम लोग 400 मिलियन हेक्टेयर जल को भर देंगे एक मीटर ऊपर तक, जिसमें से सत्तर मिलियन हेक्टेयर जो पानी है, सत्तर मिलियन हेक्टेयर जल एवं जल सतह से वाष्पीकृत होकर, जिसमें से सत्तर मिलियन हेक्टेयर जो होता है वह वाष्पीकृत होकर वायुमंडल में चला जाएगा। दो सौ पंद्रह मिलियन हेक्टेयर, देखिए चार सौ में से बात हो रहा है, चार सौ में से सत्तर मिलियन वाष्पीकरण के ऊपर चला जाएगा। दो सौ पंद्रह मिलियन हेक्टेयर जल मृदा में अंतरस्रावण प्रक्रिया द्वारा सूख जाएगा। इसके बाद एक सौ पैंसठ मिलियन हेक्टेयर में से तो मृदा द्वारा कुछ धारित किया जाता है, जिसमें से पचास मिलियन हेक्टेयर भूमिगत जल के रूप में नीचे चला जाता है और पैंतीस मिलियन हेक्टेयर जो बचता है उसको पंप के द्वारा निकाला जाता है। तो कुल जल का स्रोत था चार सौ मिलियन प्रति हेक्टेयर मीटर, लेकिन बचा कितना एक सौ पंद्रह मिलियन, जिसे जिसमें से एक सौ पंद्रह मिलियन हेक्टेयर क्या होता है वह नदी में बहता है, नाले में बहता है और बर्फ के रूप में भी बहता है। यही कारण है कि हमारे भारत देश जो है यहाँ पर यहाँ पे सत्तर मिलियन हेक्टेयर मीटर जल ही मानव उपयोग में लाया जा सकता है। ठीक है, हमारे जो भारत देश है यहाँ पर कितना जल प्रयोग में लाया जाता है, सत्तर मिलियन हेक्टेयर जल जो है वह प्रयोग में लाया जाता है। यह क्वेश्चन थोड़ा इंपॉर्टेंट है, लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको आप लोग ज़्यादा ध्यान नहीं दिएगा, लेकिन इतना जानिएगा कि जो हमारा भारत देश है कहाँ पर कितना इसको पानी मिल रहा है, कितना पानी बच रहा है, इस सभी बातों को आप लोग ध्यान दीजिएगा। तो देखिए मैंने आप लोगों को बहुत सारा क्वेश्चन बताया, यदि मैंने जितना भी बताया है आप लोगों को यदि इतना पढ़ लेंगे तो मैं आप लोगों को दावे के साथ बोलता हूँ सेवेंटी फाइव परसेंट क्वेश्चन जो है इस मेरे बताए हुए क्वेश्चन में से आएंगे। अभी एक वीडियो और आएगा आप लोगों के लिए, ठीक है, वो वीडियो जो होगा बीस से पच्चीस मिनट का होगा, जिसमें कुछ और क्वेश्चन रहेंगे। यदि मैंने जितना भी इस, इस इसके बाद जो वीडियो होगा उसको भी लेकर जितना मैं बताऊंगा उतना आप लोग यदि पढ़ लेंगे तो मैं आप लोगों को दावे के साथ बोलता हूँ सेवेंटी फाइव परसेंट जो भी क्वेश्चन होगा सेवेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा क्वेश्चन मेरे बताए हुए क्वेश्चन में से ही आएगा और आप लोगों का एग्जाम जो है बहुत ही अच्छा जाएगा। उसके लिए मैं बहुत बहुत शुभकामना देता हूँ आप लोगों को, और आप लोग अच्छे से मेहनत कीजिए और अभी से यदि तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग का फिर भी तैयार हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। आप लोग इसी वीडियो को पीछे करके एक बार फिर से देख लीजिए, और यदि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और इसका पीडीएफ भी आप लोग ले सकते हैं। पीडीएफ के लिए डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, वहाँ पे मैसेज कीजिए, आप लोग इसका पीडीएफ ले सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास शेयर भी जरूर कीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।